नमस्कार मित्रों आज हम चर्चा करेंगे एक विशेश उपाई पे जिन जातकों का जनम गंडमूल नक्षत्र में होता है उनमें बहुत सी प्रतिभाएं भी होती है और उनमें बहुत सी बाधाएं भी आती है उनके जीवन में जैसे कि विवा होने में देरी बिजनस में जारी कर रहे हैं बच्चे उनके जीवन में बहुत सी बाधाएं आती है इसके साथ साथ हल्फ से रेलेटर समस्याओं के लिए भी गंडमूल दोश जो है वो देखना पड़ता है कि आपको परिशान कर रहा है या नहीं अगर आपके जीवन में गंडमूल नक्षत्र की वज लोगों का प्रशन आता है कि हमने गंडमूल तो शांत करवा लिए हैं लेकिन फिर भी उसका कोई हमें लाग नहीं मिल रहा तो उन लोगों के लिए उन जातकों के लिए ये विशेश उपाय है आपने करना क्या है आपने इसके लिए जो समय चुनना है वो मंगलवार शाम क लोगा रस निकालने और एक कटोरी में उसे भरकर उसमें 11 गोंती चक्र डालते हैं पूरी राप सोते समय अपने सिराने रखें नेक्स्ट डे सुबा बुद्वार को उठखर के आपने इन गोंती चक्रों को निम्बू के रस से निकाल करके शुद जल से धो लेना है धो करके इन पर आपने तिलक करना है केसर का और फिर आपने एक मिट्टी की छोटी हंडी लेनी है या एक कटोरी नुमा कोई भी मिट्टी का बरतन ले ले उसमें दही भर ले और एक च आपने गुमाना है इसे यह ध्यान रखें कि घड़ी से उल्टा एंटी क्लोक गुमाना है गुमा करके आप जाकर के इसे जल परवा करते हैं यह कारह आपको जिस नक्षत्र में आप उत्पन हुए हैं गंडमूल के या तो महीने में जब भी वो आए उस दिन कर सकते हैं या यह मंगलवार को रख करके बुद्वार को सुबा इसे करना है और पांच बार इसे दोहरा दे मित्रो यह बहुती अचूक उपाय है गंडमूल शांती के लिए यदि आपने यह पांच बार कर दिया तो गंडमूल की कितनी भी प्रशानी हो कोई भी समस्या हो वो ठीक हो जा जाएगी और इसके साथ साथ स्वास्त्र में यदि कोई परिशानी है तो वह भी ठीक हो जाएगी तो आवश्य करें औरों को भी बताएं जिनको गंडमूल से परिशानी है जो इस नक्षत्र में उत्पन होते हैं धन्यवाद जैमादग